देवनागरी लिपी के अंकों से खिलवार किया गया है स्वतंत्र भारत देश में यह मैं बताना चाहरी हूँ कि आपने जो दिखा होगा हम लिखते हैं एक, दू, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नू और दस यह हमारे भारत के अंक है अब इनकों जो है हमने मतलब वर्ष नाइटीन पड़ा है यानि की एक, दू, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नू दस परन्तु जाने अचानक ही क्या हुआ कि मतलब हमने जब हम नवी कक्षा में आये तो हमें अंग्रेजी के अंकों को पढ़ना पड़ा मतलब की हमें एक को, वन को एक कहना पड़ा दू को, टू को दू कहना पड़ा त्री को, जो त्री जो उ से उल्लू है उसे तीन कहना पड़ा जो मतलब एक चोकोर सा है उसे चार कहना पड़ा जो टर से टमाटर है उसको जो है उल्टा टमाटर है जिसको जो है हमें पांच कहना पड़ा और शायद ये जो है छे कहना पड़ा और इसको जो साथ बन जाता है जिसमें थोड़ा से गोले आके उसको चाह कहना पड़ा और साथ को जो है इस तरह से लिखना पड़ा और दो बिंदियों को जो है आठ बना दिया और नो जो है छे उनचे और ये दस बन गया अब मतलब एक खड़ी पाई जो है एक खड़ी पाई है मतलब ये हमारा भारत देश का एक चोथाई फॉर्थ ऑफ 25 पेसे का रिप्रेसेंटेशन ये है और ये तीन जो है उस से उल्लू है और ये जो है छे और 9 एक दूसरे के विपरीद है जबकि अगर हम हिंदी में देखें तो तीन और छे एक दूसरे के विपरीद है तीन और च्छ एक दूसरे की विप्रीत है इसको च्छतीस का आंकडा भी कहते है च्छतीस यानि हमारे जो अपसमे अगर लड़ा जगडा हो एक दूसरे से मन मुटा हो तो उसको च्छतीस का आंकडा कहा जाता है जबकि अंग्रेजी में six और nine और six ये nine लिखा है और अगर इसको ही करें तो ये six nine और six मिल करके और eight बन जाते हैं तो इसमें eight में mistake हो तो इस तरह से परंतु ये जो nine है और इसके साथ six मिला दो तो ये दोनों आपस में एक दूसरे से जुड़ जाते हैं जबकि हमारे अंगरेजी के तीन और छे एक दूसरे से जुड़ते हैं तो भी इस तरह से अलग होते हैं हिंदी के, हिंदी बाचा के सुरी च्वमा खरिएगा तीन और छे हमारे मिल गए परंतु हमारे को छतीस का चतीस तो आंकड़ा हो गया पर तरेशट हमारे साथ हो गया और यहां पे जो है तीन तो उसे उल्लू हो गया और छो और नू इस तरह से छो और नू जो है शिक्स और नाइन इस तरह से अलग हो गया परंतु यह मैं कह रही थी कि मुझे विध्यालय जो मेरा नरस्री स्कूल चलता था 1983 से 1995 तक वो बहुत ही अच्छा चल रहा था मुझे समाज से सबसे प्रसंसा मिल रही थी परंतु मुझे इन अंगरेजी और हिंदी और अंगरेजी अंकों के में मज़े लगा जूट बोल रही हूं कि एक, दो, तीन को में 1, 2, 3 बोलना सिखा रही हूं कि एक, दो, तीन, बोलना सिखा रही हूं तो इस चीज को मुझे मतलब अपने weं गलानी हुई और मैंने नर्सरी स्कूल बंद कर दिया परंतु मैंने ये कारण किसी को भी नहीं बताया क्योंकि जो भी सुनता वो मुझे मुर्ख कहता और मैं इस कंट्रवर्सी में नहीं बढ़ना चाहती मान लीजी जिसे हैं मैं अंग्रेजी के विरुद्ध नहीं हूँ परंतु आप देखिए अब A, B, C, D अब इसको जो है A, B, C, D ये हमारी हिंदी वर्ण माला की इसके अक्षर है स्वर और वेंजन होते हुए परंतु अगर उसको अबस अद कह दे तो इसको कैसे माननी करेंगे हम तो यही हमारी साथ मुश्किल है रही और मैं आपको एक और बात बताऊंगी कि हम जो है हमारे मतलब भाषा में आज की पीडी के बच्चे है न तो 56 बोलना सीखते हैं और ना ही 66 मतलब उनको कुछ भी अंखों का ज्यान ही नहीं है चाहे न तो 56 क्या होता है न पश्पन क्या होता है न 45 क्या होता है इस प्रकार हमारी भारतिये भाषाओं का और संस्कृति का हास हो रहा है इसलिए मुझे लगा कि मुझे ये कुछ इस बाते में बात तो करनी चाहिए आप बुद्धी जीवी हैं आप कुछ भी कर सकते हैं आप सब सक्षम है मैं तो अब जाने की तैयारी में बैठी हूँ देखिए जैसे प्लेटफॉर्म पे कोई रिव्यक्ती बैठता है न कि रेल आएगी और जाएगे विसी प्रकार से जो सित्तर वर्ष की उम्र में जो रिव्यक्ती हैं वो यही करते हैं कि हाँ जब कब मतलब कब रेल आएगी कब म्रतियों की घंटी बजएगी और वो उठके चल देंगे परन्तु जब तक जिन्दा है मतलब मैं यही चीज करना चाहरी हूँ कि जब तक जिन्दा है हमारे देवनागरी लिपी के अंकों को अंकों को हम इसे कह सकते हैं हमारे स्वर है और व्यांजन है स्वर और व्यांजन के साथ साथ मतलब यह हमारे अंक नहीं अंग है मतलब हमारी भाषा के अंग है अब जैसे आपने व्यांजन भी खुब अच्छी तरह बना दिये आपने स्वर भी खुब अच्छा लगा दिया परन्तों आपके हाथ पाओं भी नहीं काम कर रहे हैं आपके अंगों को काट दिया आख को काट दिया, नाख को काट दिया सब को काट दिया तो भला बताईए आप कुछ कर सकेंगे आप उन स्वर और वेंजेंस से क्या बना सकेंगे तो इसलिए जो है मैं तो आपको यही कहूंगी मतलब यह भारत सरकार से और शिक्षावीदो से मैं यही निवदन करना चाहूंगी कि आप भारती है भाषा के अंकों को हिंदी भाषा के अंकों को उर्दू में आप जो है अलिफ बे जो लिखते हैं वो अलिफ बे ही बोलते हैं उसको अलिफ को वन नहीं बोलते हैं तो इस प्रकार से हमें समझ में नहीं आता है या एक को अलिफ नहीं बोलते हैं बे को दो नहीं बोलते हैं या बे को लिखने में टू नहीं लिखते हैं तो ह देवनागरी लिपी जिसको हिंदी कहा जाता है वर्तमान यूग में उसमें जो है उसके साथ खिलवार किया गया है इसलिए जो है मैं इसी माध्यम से ये निवेदन करना चाहती हूँ कि हमें भारतिय भाषा के अंकों को पुना स्थापित करना होगा हमें अपनी पाठ्य पु पड़ेगा एक दो तीन को एक दो तीन के लिखना पड़ेगा धन्यवाद यह जानकारी में आप लोगों से इसलिए शेयर कर रही हूँ कि मैं स्ट्रोंगली चाहती हूँ कि भारतिय अंकों को पुना प्रतिश्चित करें और हमें भारतिय बच्चों को जूट बोलने से खर भारतिया करें बबुदर。